ओके दोस्तों, तो सर्दी भरी सुबह में आप लोगों का फिर से स्वागत है in the lecture of mechatronics in make it easy. तो आज हम लोग जैसे कंटिन्यू कर रहे, जो हम लोगों ने पिछले लेक्चर देखा था वो हम लोगों ने सेंसर्स एंड Actuators के ऊपर हम लोगों ने लिया था, और हम लोगों ने एक आप लोगों का पीजो इलेक्ट्रिक एक्सेलेरोमीटर हम लोगों ने किया था। अब उसी सीरीज को हम लोग आगे बढ़ाते हैं, उन्हीं लेक्चर्स को आगे बढ़ाते हैं, और अब हम बाकी के सेंसर्स और Actuators देखेंगे जो कि आप लोगों के कोर्स में हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं with Hall effect sensors, also known as Hall sensors. Okay दोस्तों, तो नेक्स्ट जो हम लोगों के पास में नेक्स्ट सेंसर है that is your optical encoder. तो ये जो ऑप्टिकल एनकोडर है ये हम लोगों के पास में दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं इंक्रीमेंटल और एक होते हैं एब्सोल्यूट। इंक्रीमेंटल होते हैं कि वो बिट बाय बिट अपनी इंक्रीज करके आपको डेटा प्रोवाइड करवाते हैं, और एब्सोल्यूट जो होते हैं वो इस टाइप के होते हैं कि वो पूरा का पूरा होल वर्ड पहुंचा देते हैं। होल वर्ड का मतलब ये होता है कि वो पूरा का पूरा जो डेटा है वो एक तरीके एक बारी में ट्रांसमिट करते हैं, एक एक करके नहीं करते। ओके, तो ये जो एग्जाम्पल है आप लोगों के सामने जो हम लोगों ने बनाया हुआ है, ये एक 8 bit optical shaft absolute encoder का है। ओके, तो इसमें अगर आप लोग देख रहे होंगे तो फिर यहां पर हम लोगों के पास में एक डिस्क पैटर्न है। इस ये डिस्क पैटर्न एक तरीके का फिल्टर का काम कर रहा है आपके फोटो डिटेक्टर्स के बीच में। ठीक है, तो ये आप लोगों के पास में जैसे जैसे आपका शाफ्ट रिमूव मूव करेगा या जो भी करेगा, आ, मतलब रोटेट करेगा, उसमें क्या होगा कि आपके पास में यहां पर पर्टिकुलर आउटपुट्स ये फोटो डिटेक्टर के थ्रू यहां पर आप लोगों को मिलते रहेंगे। अगर आपने देखा होगा तो फिर यहां पर हम लोगों ने कहीं पर ये शेडिंग करी हुई है, कहीं पर हम लोगों ने क्लियर करा हुआ है। तो ये जो शेडिंग है ये बेसिकली आपका ऑब्जेक्ट, आपका जो लाइट आ रही है उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर दे रहा है। ठीक है, तो यहां पर से जैसे आपके पास में लाइट आई तो फिर ये जो शेडेड पार्ट है ये आपका क्या कर रहा है, ये ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है उस वाली लाइट को। तो उस वाली लाइट को जब हमारे ये ऑब्स्ट्रक्ट कर दे रहा है तो हमारे पास फोटो डिटेक्टर जो हमारे यहाँ पर सेंसर है, फोटो डिटेक्टर जो आपका लाइट को सेंस करता है, वो आपको कोई भी आउटपुट नहीं दे रहा है। तो इसलिए आपको जो आउटपुट है वो यहाँ पर जीरो मिल रही है। सिमिलरली अगर आप यहां पर देखें तो यहां पर हमारे पास में कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, तो हमारे पास में जो डायरेक्ट लाइट का सिग्नल है वो डायरेक्टली आपके पास में फोटो डिटेक्टर जो है वो सेंस कर दे रहा है और आपको एक आउटपुट यहां पर हाई का मिल जा रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों अगर हम लोग देखें तो हमारे पास में हर जगह पर जहां जहां पर ऑब्स्ट्रक्शन है उसको हम लोग जीरो बता रहे हैं और जहां जहां पर ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है वहां पर हम लोगों के पास में आउटपुट जो है वो वन आ रहा है। ये सारा का सारा जो चीज होता है, मैकेनिज्म होता है, ये एक शाफ्ट के तरीके से होता है जिसमें कि आपके पास में यहाँ सेंटर में यहाँ पे आप लोगों के पास में ये फोटो डिटेक्टर्स लगे हुए होते हैं, ठीक है। जैसे जैसे आप लोगों का ये घूमता है, जो शाफ्ट घूमता है, अकॉर्डिंगली आप लोगों के पास में आउटपुट्स मिलते रहते हैं, ठीक है। तो जब हम लोगों ने यहां पर बात करी है आप लोगों के पास में इंक्रीमेंटल और एब्सोल्यूट की, तो जो आप लोगों का एब्सोल्यूट ऑप्टिकल एनकोडर है ये वहां पर यूज होता है जैसे आपका पूरा का पूरा जिसमें डेटा साइमल्टेनियसली चलना है, या आप लोगों के पास में कोई इंक्रीमेंटल पैटर्न नहीं होना, वहां पर आप लोगों का एब्सोल्यूट एनकोडर्स का यूटिलाइजेशन होगा। तो बेसिकली अगर आप लोग देखें तो हम लोगों के टेलीस्कोप्स में, फ्लड कंट्रोल में और क्रेन्स में, या जहां पर हमारे पास में स्लो रेट होगा मोशन का, वहां पर हम लोगों का एब्सोल्यूट वाला ऑप्टिकल एनकोडर यूटिलाइज होगा, ठीक है। वहीं पर जो इंक्रीमेंटल वाले हैं वो आप लोगों का जैसे जो फास्ट मूवमेंट होता है, जैसे आप लोगों को टैकोमीटर हो गया, तो टैकोमीटर में आप लोग इंक्रीमेंटल टाइप एनकोडर को यूज कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों हम लोगों के पास में जो बेसिकली क्वेश्चंस बनेंगे वो ऑप्टिकल एनकोडर के बेसिस पे यही बनेंगे कि भैया कि उसमें आप लोगों का किस तरीके का सेंसर यूज हो रहा है। तो फिर बेसिकली हम लोगों के पास में क्या हो रहा है, एक फोटो डिटेक्टर यूज हो रहा है उसमें। दूसरी चीज आप लोगों के पास में जो टाइप्स पूछे जा सकते हैं कि भाई कि कौन-कौन से टाइप के होते हैं इंक्रीमेंटल एंड एब्सोल्यूट, उसमें आप लोगों का यूटिलाइजेशन पता होना चाहिए आप लोगों को। जैसे मैंने आप लोगों को एग्जांपल दिया कि आप लोगों के पास में टेलीस्कोप्स में यूज होता है, फ्लड कंट्रोल में यूज होता है, तो ये वाला काम जो है ये एब्सोल्यूट का है। इंक्रीमेंटल कहाँ पर यूज हो रहा है, टैकोमीटर्स में यूज हो रहा है, आपका स्पीड मेजरमेंट में यूज हो रहा है। तो ये जो है ये आप लोगों का ऑप्टिकल एनकोडर का यूटिलाइजेशन है और डिस्क्रिप्शन। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके दोस्तों, तो नेक्स्ट जो आप लोगों के पास में सिलेबस में है दैट इज रिजॉल्वर। रिजॉल्वर अगर हम लोग देखें तो फिर ये हम लोगों के पास में एक वाइंडिंग कॉन्फ़िगरेशन है आप लोगों के पास में two stator and two rotor resolver का। ओके, तो रिजॉल्वर बेसिकली काम क्या करता है, रिजॉल्वर आप लोगों का जो एंगुलर पोजीशंस हैं उसको कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में बदलने का काम करता है। ओके, ये काम है आप लोगों के पास में जो रिजॉल्वर है उसका। जो आपकी एंगुलर पोजीशंस होंगी रोटर की, उनको आपका कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में कन्वर्ट करने का काम जो है वो आप लोगों का एक रिजॉल्वर करता है। ये जो है आप लोगों का, जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है कि this is a two stator and two rotor configuration. तो इसमें अगर आप लोग देखेंगे तो फिर this S one S three over here and this S two and S four over here, these are the stator windings. Okay, ये दोनों के दोनों आप लोगों के पास में स्टेटर वाइंडिंग्स हैं। और ये जो है आप लोगों के पास में यहां पर R one R three and R two R four, these are your rotor windings. Okay, तो अगर हम लोग देखें बेटा तो इस वाली चीज में हम लोगों के पास में जो ये अगर हम लोग आपके स्टेटर वाइंडिंग्स जो हैं उनको अगर हम लोग एक्साइट करें और रोटर के अक्रॉस अगर हम लोग आउटपुट लेना चाहें तो उस केस में हम लोग ये वाली चीज करते हैं पहले कि हम लोग दोनों में से किसी एक को हम लोग एक्साइट करते हैं। ओके, तो जैसे कि अगर हम लोग ये वाली इक्वेशन देखें तो इस वाले में हम लोगों ने एक स्टेटर को एक्साइट किया है और अदर को शॉर्ट सर्किट किया है। ठीक है, तो इस वाले में हम लोगों ने फॉर एग्जांपल हम लोगों ने S1 S3 को एक्साइट किया है और S2 S4 को हम लोगों ने शॉर्ट सर्किट कर दिया है। तो जो भी पूरी कंसिडरेशन होगी वो थ्रू दिस S1 S3 हमारे पास में आएगी अक्रॉस द रोटर। तो अगर आप लोग देखें तो फिर हमारे पास में जो ये रोटर के अक्रॉस जो आउटपुट आ रही है that is E R one R one R three, इसमें जो हमारे पास में आउटपुट होएगी that will be E S one three जो आपके पास में यहां पर इनपुट आ रही है इसके across into cos theta. Okay, तो जितना भी हमारे पास में जो आउटपुट आएगा वो साइन थीटा और कॉस थीटा के टर्म्स में ही आपको अवेलेबल होगा। सिमिलरली जो आर टू फोर है इसके अक्रॉस जो हमारे पास में आउटपुट आएगी that will be minus of E S one three sine theta. Okay, similarly अगर मैंने दोनों के दोनों जो स्टेटर हैं उनको मैंने एक्साइट कर दिया और आउटपुट मैंने अक्रॉस दिस रोटर लिया तो तब मेरे पास में जो आउटपुट आएगा, जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स आएंगे वो इस तरीके से आएंगे कि ई आर वन थ्री, जो ई आर वन थ्री है जो हमारे पास में यहां पर अवेलेबल है, this will be basically E S one three, E S one three cos theta plus E S two four, E S two four sine theta. Okay, उसी तरीके से जो ई आर टू फोर के लिए जो हमारे पास में आउटपुट आएगी that will be E S two four cos theta Okay, E S two four cos theta minus E S one three sine theta, E S one three sine theta. Okay, और अगर हम जो आउटपुट है, अभी तो हम लोगों ने क्या करा कि हम लोगों ने स्टेटर को स्टैग्नेंट रखा और हमारे पास में आउटपुट जो है वो हम लोगों ने रोटर के थ्रू ली, आ, मतलब इन एक्साइटमेंट जो है हम लोगों ने, आ, जो एक्साइटेड, एक्साइटेशन दी वो हम लोगों ने स्टेटर में दी और जो आउटपुट है वो हम लोगों ने रोटर साइड पे ली। लेकिन अगर इसी चीज को अगर हम उल्टा कर दें कि एक्साइटेशन जो है वो हम लोग रोटर वाइंडिंग्स को दें और आउटपुट जो है वो स्टेटर से निकालें, तो उस वाले केस में जो है हम लोगों के पास में जो स्टेटर में आउटपुट आएगी वो ये आएगी कि ई एस वन थ्री जो हमारे पास में आउटपुट आएगी that will be equal to E R one three cos theta minus E R two four sine theta. Okay, and E S two four के अक्रॉस जो हमारे पास में आउटपुट आएगी that will be E R two four cos theta plus E R one three sine theta. And this angle जो आप लोगों के पास में जो रोटर घूम रहा है that signifies your theta, that is the angular displacement of rotor. Okay, तो ये जो रिजॉल्वर है ये आप लोगों का एक तरीके का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइस है। इसमें मेन काम इसका यही है कि ये आप लोगों के पास में एंगुलर पोजीशंस को कार्टेशियन पोजीशंस में कन्वर्ट करने का काम करता है। ओके, तो इसका जो यूटिलाइजेशन है वो बेसिकली आप लोगों का वेक्टर रेजोल्यूशन में है, देन पल्स एम्पलीट्यूड कंट्रोल में है, पल्स रेजोल्यूशन में है और फेज शिफ्टिंग में है। ये इसके यूसेजेस हैं या एप्लीकेशंस आप लोगों के रिजॉल्वर के। ओके, तो इसी सीरीज में और आगे बढ़ते हैं। ओके दोस्तों, तो नेक्स्ट टॉपिक जो हम लोगों के पास में है that is your pneumatic actuators. Actuators जैसे कि हम लोगों ने पिछले केस में भी हम लोगों ने डिस्कस करा था कि आप लोगों का जो कंट्रोल सिग्नल होता है आपके किसी भी वॉल्व को, जैसे हम लोगों ने लास्ट एग्जांपल देखा था ऑपरेट करने के लिए, जिसमें हम लोगों ने एक ह्यूमन को लगा रखा था जो कि वॉल्व ओपन या शट डाउन कर रहा था, तो उस वाले केस में हम लोगों ने ये देखा था कि एक एक्चुएटर जो होता है वो आपका जो कंट्रोल सिग्नल होता है उसको एक्चुएट करके आपका जो वॉल्व है उसको ऑपरेट करवाएगा। तो एक्चुएटर का काम जो होता है वो बेसिकली एक तरीके की फोर्स या टॉर्क अप्लाई करना होता है ताकि जो आपका आउटपुट है वो आपका ऑपरेट कर पाए। ओके, जैसे कि लास्ट एग्जांपल जो था हम लोगों ने वाल्व वाला लिया था, तो फिर उसमें जो वाल्व ओपनिंग का काम था वो आपका एक्चुएटर कर रहा था। इसी लाइन पे अगर हम लोग देखें तो फिर ये न्यूमेटिक एक्चुएटर जो है ये आप लोगों के कोर्स में दिया गया है। तो न्यूमेटिक एक्चुएटर समझने के लिए हम लोग इस वाले डायग्राम का सहारा ले रहे हैं। इसमें आप लोगों का एक डायफ्राम लिया गया है, उस डायफ्राम के साथ में आपका एक स्प्रिंग सिस्टम अटैच किया गया है। ओके, तो अगर आपके पास में कोई भी प्रेशर इनपुट आता है तो वो प्रेशर इनपुट क्या करेगा, वो आपके इस स्प्रिंग सिस्टम को फोर्स करेगा, और जब वो फोर्स करेगा तो आपकी जो ये शाफ्ट है ये नीचे की तरफ मूव करेगी। ओके, तो ये जो आपका प्रेशर इनपुट है ये अगर आप देखें तो ये दूसरा वाला जो डायग्राम हम लोगों ने बना रखा है इसमें आपको क्लियरली विजिबल होगा कि जैसे ही आपके पास में कोई प्रेशर आपके पास में इनपुट में आया है तो उस प्रेशर से ये जो शाफ्ट है ये नीचे की तरफ चली गई है। So this is basically a pneumatic actuator, जो कि न्यूमेटिक मतलब आपका एयर, जो आपकी एयर होती है उसी को आप लोग न्यूमेटिक लाइंस में भी बोलते हैं। ओके, तो ये जो पूरा का पूरा प्रिंसिपल है इसका बेसिकली ये आपका डिफरेंशियल प्रेशर के ऊपर काम करता है, और जो इसका मेन ऑपरेशनल रिलेशन है वो है F is equal to P one minus P two into A. तो अगर आपको फोर्स बढ़ानी है तो उसके दो तरीके हैं, या तो आपका जो डिफरेंशियल प्रेशर है वो बढ़े या फिर आपका जो एरिया है वो बढ़ जाए। ओके, तो अगर आपको जो आ, आपको डिराइव करना है, जो आपको आउटपुट डिराइव करना है, अगर उसको अगर आपको बढ़ाना है तो आपके पास में दो तरीके हैं, या तो फिर आप एरिया जो इसका डायफ्राम का एरिया है वो बढ़ा सकते हैं, या आप डिफरेंशियल प्रेशर की जो वैल्यू है वो बढ़ा सकते हैं। इसके ऊपर बेस्ड आप लोगों के पास में आ, ये P1 minus P2 is your difference pressure, A is area of diaphragm, okay, and जो आपके पास में फोर्स है वो तो F से डिनोट की ही गई है। ओके, तो इसके ऊपर बेस्ड आप लोगों के पास में न्यूमेरिकल भी आ सकता है। तो एक छोटा सा न्यूमेरिकल हम इस वाले लाइंस में देख लें। सपोज आप लोगों को कोई फोर्स दी गई है F is equal to 400 newton की। ओके, और आप लोगों को, अ, पूछा गया है कि find the diaphragm area if a control gauge pressure of 70 kilo pascal must be provide, uh, must be provide to this to have this force. Okay, तो इसमें आप लोगों के पास में जो उन्होंने प्रेशर अप्लाई करने के लिए बोला हुआ है that is P1 minus P2 जो बोला हुआ है उसमें उन्होंने कितना बोला हुआ है 70 किलो पास्कल्स। ओके, तो 70 किलो पास्कल्स का उन्होंने आप लोगों को जो गेज प्रेशर है वो बताया हुआ है। ओके, तो इन्होंने आपसे जो पूछा हुआ है that is your area, area कितना लगेगा डायफ्राम का, ये वाली चीज आपसे क्वेश्चन में पूछी गई है। तो इसको आप सिंपल कर सकते हैं कि जहाँ पर ये वाला इक्वेशन है, हम इसके अकॉर्डिंगली अगर हम लोग देखें तो A is nothing but F upon P1 minus P2, okay, या डेल्टा P भी आप इस वाली चीज को बोल सकते हैं। तो यहाँ पर से आप लोगों के पास में जो एरिया होगा वो कैलकुलेट हो सकता है। फोर्स आप लोग दे सकते हैं 400 newton upon P1 minus P2 is 70 kilo pascals, so 70 into ten to the power 3 ये हो जाएगा आप लोगों का। तो इसको आप कैलकुलेट कर सकते हैं, it will be coming to around 5.71 into ten to the power minus 3 metre square. Okay, तो ये आप लोगों का एरिया आएगा। अब इसी में आप लोगों से हो सकता है कि वो, अ, जो आपके शाफ्ट है उसके लेंथ भी डिटरमाइन करवा ले, तो उसको भी करना बहुत ही आसान है। जैसे कि हम लोग जानते ही हैं कि this is a spring mechanism basically, तो जितना भी आप लोगों के पास में ये मैकेनिज्म होगा उसके लिए F is equal to K X, जो हमारे पास में K डेल्टा X जो हमारे पास में हुक्स लॉ होता है उसके थ्रू हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। सो, यहाँ पर से अगर हम इसको इक्वेट कर दें इस वाली फोर्स के साथ में, तो we will be having K delta X is equal to P one minus P two into A, और यहाँ पर से हमारे पास में डेल्टा एक्स जो है वो हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं कि भाई कि लेंथ कितनी कंज्यूम होगी आपकी। So that will be P one minus P two into A upon K, where K is your spring constant. तो इस तरीके से हम लोगों ने ये आइडेंटिफाई किया कि कैसे हम लोगों के न्यूमेटिक एक्चुएटर वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो है ये आप लोगों के लिए एक इम्पॉर्टेंट, अ, टॉपिक है जो आप लोगों के पास में सिलेबस में पूछा गया है। इसके ऊपर बेस्ड अभी इतने ज़्यादा कोई क्वेश्चंस बने नहीं हैं, तो इसलिए ये भी ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंस रखता है, तो इसको आप लोग नोट कर सकते हैं। ओके, यहाँ पर अगर आप लोग देखें तो इसमें जो प्रेशर इनपुट है वो यहाँ से आएगा, आपका जो डायफ्राम है यहाँ पे है। अकॉर्डिंगली जब आप लोगों के पास में प्रेशर, अ, इंड्यूस करोगे तो फिर ये जो डायफ्राम है ये नीचे को पुश हो जाएगा, जैसे कि इस वाले डायग्राम में आपको रेलेवेंसी दिख रही है। ओके, इसके बाद में हम लोग देखते हैं आप लोगों के हाइड्रोलिक एक्चुएटर। ओके दोस्तों, तो फिर अब हम देखते हैं हाइड्रोलिक एक्चुएटर। जैसे कि हम लोगों ने पिछले उसमें बात करी थी न्यूमेटिक एक्चुएटर में, न्यूमेटिक एक्चुएटर में हम लोगों ने डायफ्राम का यूज किया था, और इस वाले में हम लोग जो है एक पिस्टन असेंबली का यूज कर रहे हैं। तो इसको अगर आप लोग देखें तो फिर आप लोग तो mechanical वाले हो, आप लोगों को बहुत ही अच्छे से इस वाली चीज को य-, य-, याद होगा कि भाई इसमें आप लोगों का एरिया जो है वो डिफरेंट है, ठीक है। तो आप लोगों ने ये बेसिकली अपने फ्लूइड, अ, जो आप पढ़ते हैं, जो आपका, उम, सब्जेक्ट होता है, उसमें भी आप लोगों ने काफ़ी टाइम पढ़ा होगा। तो इसमें अगर हम लोग देखें तो अगर आपके पास में ये वाला जो पार्ट है हमारे पास में इस वाली पिस्टन असेंबली में, तो फिर इसका जो साइज है वो बहुत छोटा है और इसका जो साइज है वो बड़ा है। मतलब this A one is less than this A two. Okay, but what this force F one is doing is it is exerting a greater force to propel this piston upwards. मतलब आपके पास में जो ये एफ वन वाली जो फोर्स है, ये आपके पास में जो ये बड़ा वाला आपका पिस्टन है इसको पुश दे रही है। ओके, तो ये वाला जो काम है ये आप मतलब छोटी पिस्टन, छोटा फोर्स को यूज करके आपकी ज्यादा बड़ी फोर्स एग्जर्ट करना, ये वाला काम आप लोगों के पास में ये हाइड्रोलिक एक्चुएटर कर रहा है। ओके, तो इसको अगर हम लोग देखें तो हम लोग ये वाली चीज जानते हैं कि भाई प्रेशर जो होगा यहां पर that P H will be equal to F one upon A one. Okay, और जो पी एच या, अ, प्रेशर यहां पर होगा that will be P H again and it will be equal to F W upon A two. Okay, तो जब ये वाला प्रेशर और ये वाला प्रेशर, अब जो दोनों के दोनों प्रेशर्स जो अप्लाइड हो रहे हैं वो दोनों के दोनों सेम है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हो, इसको इक्वेट कर सकते हो। ओके, तो इस वाली चीज को अगर आप लोग देखोगे तो जो आप लोगों के पास में F1 upon A1 है that will be equal to FW upon A2. Now this FW is your piston work force. Okay, so अगर हमको ये कैलकुलेट करना है तो that can be easily calculated, FW can be easily calculated as A2 upon A1 into F1. Okay, तो अगर आप इस चीज को अगर कैलकुलेट करेंगे तो भाई एरिया A2 का ज्यादा बड़ा है, A1 का एरिया कम है और वो डिनोमिनेटर में है, और F1 का भी जो फोर्स है वो तो है ही। तो अगर आप इस पूरे के पूरे फैक्टर को देखेंगे तो फिर ये जो F1 है ये कई गुना ज्यादा लगेगा फॉर FW, मतलब FW की जो वैल्यू होगी वो F1 से काफी ज्यादा होगी। ओके, तो ये वाली जो चीज है, ये जो हाइड्रोलिक एक्चुएटर है, ये आप लोगों के एज अ फोर्स मल्टीप्लायर भी काम कर रहा है, ठीक है, कि ये आप लोगों का जो है ज्यादा फोर्स ऑब्टेन करवा रहा है। ओके, तो इस वाले में आप लोगों को जो ये वाला रिलेशन है ये थोड़ा सा नोट करके रखना है। हो सकता है कि आप लोगों के पास में कोई, अ, न्यूमेरिकल इस टाइप का बन जाए तो उसको आप लोगों को देखना पड़ेगा, और उसमें आप लोगों को ये पर्टिकुलर वैल्यूज बेसिकली एरिया की दी हुई रहेंगी और आप लोगों को ये जो एफ डब्ल्यू है ये कैलकुलेट करने के लिए बोला जा सकता है। Okay, so this is your hydraulic actuator. Okay okay दोस्तों, तो नेक्स्ट जो आप लोगों के पास में टॉपिक में है that is stepper motors. Okay, तो स्टेपर मोटर क्या होती हैं? स्टेपर मोटर जैसे आप लोगों की बाकी की मोटर्स होती हैं वैसे ही होती है। It is also an electromechanical device. अब ये जो आप लोगों के पास में स्टेपर मोटर है, इसमें अगर हम लोग देखें तो इसका रोल क्या है, ये आपके स्टेप वाइज चलती है। नॉर्मल मोटर अगर आप लोग देखें तो फिर उसका एक ग्रेजुअल फ्लो होता है, वो कांस्टेंट आप लोगों के एक स्पीड से चलती है और आप लोगों को जो मोशन है वो बहुत फास्ट होता है आप लोगों की मोटर का। लेकिन यहीं पर अगर हम लोग इस वाले इसको स्टेपर मोटर को देखें तो ये आपके स्टेप्स में चल सकती है। ओके, तो इसका अगर आप लोग बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल अगर देखना चाहते हैं तो फिर ये सबसे ज्यादा आप लोगों के रोबोटिक्स वगैरह में यूज होती है, ठीक है, क्योंकि अगर आप रोबोट का मोशन देखें तो फिर उसमें आपको कोई ऐसा बिल्कुल तेजी से चलने वाला मोशन नहीं चाहिए होता। कई बार उसको आपको कुछ जैसे अगर आपको कोई भी ऑब्जेक्ट उठाने वाला एक रोबोट बनाना है तो यहाँ पर से जैसे वो जाएगा तो फिर वो यहाँ पर से आपका ये ऑब्जेक्ट उठा करके यहाँ पर रख देगा। तो इस तरीके से आपको स्टेपर मोटर्स का जो यूज है वो काफी ज्यादा हो गया है आज के टाइम पे। ना स्टेपर मोटर क्या करता है कि आपके वेरियस स्टेप्स लेता है। अब वो जो स्टेप्स लेने के तरीके हैं वो आते हैं कि आप जो ये स्टेटर वाइंडिंग है इसको कैसे आप चार्ज करते हो, ताकि जो रोटर है वो अकॉर्डिंगली वैसे ही रोटेट करेगा जैसे जैसे आप उनको चार्ज करोगे। अगर हम लोग ये देखें तो फिर this is a diagram of your stepper motor. अब इसमें जैसे अगर मैं पहले अगर वन पे चार्ज करूं, ठीक है, तो वन को एक्साइट किया तो आपके पास में जो रोटर है वो इसी पोजीशन में रहेगा। ओके, उसके बाद में मैंने उसको बंद कर दिया उसके स्विच को, और फिर मैंने टू को ऑन करा तो टू में क्या होगा, ये मेरा घूम जाएगा। ओके, ये जो है मेरा रोटर जो है वो जिस तरीके जिस तरफ का फ्लक्स आएगा उसी तरफ वो मूव करेगा। तो आपका जो ये रोटर है ये घूम करके 90 डिग्री का पाथ ले लेगा। जैसे कि नॉर्मली अगर हम लोग देखें तो हमारे पास में अभी ये ऐसे है फर्स्ट इंस्टेंस में, ओके, बाद में जैसे मैं टू को एक्साइट करूंगा तो ये इस तरीके से हो जाएगा। तो अगर आप इसको देखेंगे तो फिर ये पूरा का पूरा क्या है, 90 डिग्री का शिफ्ट है। Okay, this is a 90 degree shift. तो जब ये 90 डिग्री का शिफ्ट यहां पर आया, फिर उसके बाद मैं थर्ड वाले को एक्साइट करूंगा तो थर्ड वाले में क्या हो जाएगा, फिर वापस ये इस वाले तरीके से आ जाएगा। ओके, इस वाली पोजीशन में आ जाएगा, ये फिर 90 डिग्री शिफ्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद में मैं फोर्थ वाले को शिफ्ट करूंगा, फिर ये आपके पास में ये वाली पोजीशन आ जाएगी इसकी। तो आप अगर देखेंगे तो जैसे ही मैं इसको एक मोशन दूंगा, one two three four, then again one two three four, तो ये एक साइक्लिक ऑपरेशन हो जाएगा इसका, ठीक है, और ये रोटेट करने लग जाएगा but with certain steps. Okay, इन्हीं स्टेप्स को आप बढ़ा और घटा भी सकते हैं depending upon your excitation. Suppose अगर मेरे को इसमें जो एंगल है ये 90 डिग्री की बजाय 45 डिग्री करना है, तो मैं क्या करूंगा, वन और टू को मैं साइमल्टेनियसली वो कर दूंगा, तो तब मेरे पास में ये कैसे चार्ज होगा, मेरे पास में ये इस तरीके से रोटर जो है वो इस तरीके से घूमेगा।
ओके, तो अगर देखेंगे पहले वाले इसके मुकाबले, इसके मुकाबले ये वाली जो पोजीशन है ये आपके पास में कितनी है, 45 डिग्री का शिफ्ट है। ओके, उसके बाद में मैंने वन टू के बाद में मैंने टू थ्री किया, या वन पहले मेरे पास में वन पे था, वन के बाद मैंने वन टू किया, वन और टू दोनों को दोनों को एक्साइट किया, तो तब मेरे पास में ये, ये वाली पोजीशन आ जाएगी। फिर मैंने केवल टू किया तो तब ये, ये वाली पोजीशन आ जाएगी। ओके, फिर उसके बाद मैं टू और थ्री दोनों को एक्साइट करूंगा तो तब ये, ये वाली पोजीशन ले लेगा रोटर। ओके, तो फिर अगर आप देखेंगे तो फिर कहीं ना कहीं पर 45 डिग्री का शिफ्ट आप लोगों के पास में आएगा। ओके, तो इसी तरीके से आप अपना जो स्टेप साइज है वो घटा और बढ़ा सकते हैं। नंबर ऑफ स्टेटर वाइंडिंग्स अगर आप बढ़ा देंगे, तो आप लोगों का जो स्टेप साइज है वो और घट जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग स्टेपर मोटर को यूज कर सकते हैं। ओके, और कंसिस्टेंटली जो स्टेपर मोटर है वो आज के टाइम में काफी यूज हो रही है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि रोबोटिक्स में आप लोगों का बहुत ज्यादा यूज है इसका, और आप लोगों के पास में कई सारे कंट्रोल एप्लीकेशंस होती हैं जहां पर आप लोगों का स्टेपर मोटर का काफी ज्यादा यूज होता है, इसीलिए ये आप लोगों के पास में कोर्स में दी गई है। ओके, तो यही था आप लोगों के पास में जो कोर्स में जितनी भी, अ, चीजें हैं आप लोगों के सेंसर्स, Actuators से रिलेटेड, वो सारी की सारी हम लोगों ने कवर करने की कोशिश करी है अपने इस लेक्चर सीरीज में। होप आप लोगों को पसंद आई हो। और जैसे कि मैं आप लोगों को शुरू से कह रहा हूं कि कोविड का टाइम चल रहा है, थोड़ा सा अपना भी ख्याल रखिए, अपने आस पड़ोस का भी ख्याल रखिए और मास्क लगा करके रखिए और जितना हो सके उतना कम घर से बाहर निकलिए, अपने पेपर की तैयारी कीजिए। और मेक इट इजी तो है ही आपके साथ में, आप लोगों को पढ़ाने के लिए, आप लोगों को नई नई चीजें बताने के लिए और आपके कोर्स से रिलेटेड चीजें करवाने के लिए। तो with this I sign off, thank you.